हलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूं कि सब बढ़िया होगा। कि आप जानते हैं कि कौन से खाड़ी देश में सबसे पहले तेल की खोच की गए थे? अज हम बात करने वाले हैं उस देश के, जो प्राचीन काल से ही व्यापार का प्रमुख के इंदरा है। इस इस देश में एक ऐसा पेड़ है, जिसे पंदरुवी सदी में लगा गया था। इस देश के खास बात ये है कि इसे भी हमारे देश की तरह ही 15 अगस्त को आजादे मिले थे। इस देश की करनसी दुनिया की दूसरी सबसे मजबूत करनसी मानी जाते हैं। भले ही यह एक इस बेरेन देश अपने समुदरी धेटों, शांदार होटेल्स और रिजॉट्स, शॉपिंग मॉल्स, अतिहासिक स्थलों, मस्जिदों और खोपसूरत परियाटक स्थलों के लिए प्रसत है। दूस्तों इसे अरब का लास वेगस भी कहा जाता है। हर साल एक करोर से ज्यादा परियाटक बेरेन घुमने के लिए आते हैं। और पूरे एशिया में मालदीव्ज और सेंगापूर के बाद दीसरा सबसे छोटा देश है। बेरेन की गिंते दुनिया में सबसे ज्यादा घनत वाले देशों में भी की जाते है। देश की जनसंक्या की बैत करें तो ताजा अकड़ों के मताबेक इस देश में 18,35,000 देश बेरेन एक ऐसा राश्ट्रह है जहां सभी धर्मों का सम्मान किया जाता है और इस देश में मस्जिदों के साथ-साथ चर्च और हिंदू मंदर भी आपको बने हुए नजर आ जाएंगे। इस देश की ओफिशल लैंग्विज है इसके अलाबा इंग्लिश लैंग्विज का भी यहां पर इस्तमाल किया जाता है। इस देश में आज भी मोनार की रूल है और देश का राजा ही सभी छोटे बड़े फैसले लेने की ताकत रखता है। इस देश में भारत के साथ साथ कई एशियाई और आफरीकी देशों के युवा बेरेन का रुक कर रहा है। बेरेन में एक आम आदमी भी अच्छी खासी कमाई कर लेता है और इसकी वज़े से बड़ी संख्या में लोग इस देश का रुक कर रहे हैं। बेरेन का लिटरसी रेट करीब 91 प्रतेशत है और ये देश शिक्षा प्रनाली में सिधार कर लिटरसी रेट को बढ़ाने की और काफी जोर दे रहा है। बेरेन की गर्णमेंट को ये अच्छे से पता है कि देश को आगे लेकर जाने के लिए शिक्षा कितना जरूरी है। बुतादें की गर्मियों के दौरान बेरेन का तापमान 50 डिग्री सेल्सियस को भी पार कर जाता है। बेरेन मद्यपुर्व का पहला देश था जिसने 2004 में फॉमूला वन ग्रामप्री आयुचित की थे जिसे वरतमान में गल्फ एर बेरेन ग्रामप्री के रूप में जाना जाता है। और ये फॉमूला वन कैलेंडर की तीसरी रेसर। साथी साल 2004 में बैरेन ने दुनिया के सबसे बड़े जंडे का विश्व रिकॉर्ड अपने नाम किया था हलिंकि बाद में ये रिकॉर्ड इस्रेल ने तोड़ दया बैरेन के जंडे में लाल और सफेद रंग के बीच पांच ट्राइंगल बने हुए नजर आते हैं जो इसलाम धर्म के पांच स्तंभों के प्रतीक हैं दूस्तों बैरेन के अर्थव्यवस्था की बात करें तो साल 2022 के अंग तक इस देश की जीडिपी 42 बिलियन डॉलर्स रहने का अनुमान है पूर कैपिटा इंकम के मामले में भी बैरेन काफी आ गया है एक समय में बैरेन के अर्थव्यवस्था काफी हद तक तेल पर ही निर्भर करते थे लेकिन समय के साथ बैरेन ने अपनी एकॉनमी को अन्य सेक्टरस में शिफ्ट किया है ऐसा इसलिए क्योंकि तेल के प्रकृतिक और सीमित संसादन है और तेल के खत्म होने से पहले बैरेन को आमदनी के नए स्रोथ तलाशने की जरात है जनकारी के लिए बताने कि बैरेन एशिया में बिजली का सबसे बड़ा उपभोगता और दुनिया में तीसरा सबसे बड़ा उपभोगता है बैरेन में कोई भी इंकम टैक्स नहीं लगता है यह सभी लोगों के पास आपको आलिशान घर और महंगी गाडिया नज़र आएंगे Human Development Index में बैरेन को 6.875 का स्कोर मिला था जो इसे दुनिया के शैंदार देशों की कैटेगरी मिला के खड़ा करता है बैरेन भले ही एक इस्लामिक राश्टर है लेकिन यहाँ पर महिलाओं को हर प्रकार की आजादी दी जाते है 2002 में महिलाओं को वोड डालने के अधिकार दिया गया था महिलाओं यहाँ पर अपनी मर्जी के मताबिक कपड़े पैन सकते हैं कहीं भी घूम सकते हैं और ड्राइब भी कर सकते हैं इतना इने देश की अर्थववस्था को मजबूत बनाने में भी महिलाओं अपना एहम योगदान दे रही हैं साथी दोस्तों बहरेन की लड़कियां दिखने में भी काफी आकर्शक और खुबसूरत होते हैं कहा जाते हैं कि बहरेन की लड़कियों को संदर दिखने के लिए किसी मेकप की ज़रत नहीं होते क्योंकि यहां सभी लड़कियां कुदरती रूप से ही बला की खुबसूरत होते हैं हालंकि कुछ सखत नियम आपको बहरेन में देखने को मलेंगे विश्या बृति भी इस देश में कानूनी रूप से अवयद है लेकिन समय के साथ कल्चर में बदलाव आ रहा है जोस्तों बहरेन और साओधी अरब के बीच एक 25 किलोमेटर लंबा पुल बना हुआ है जिससे किंक फाहद कॉजवे कहा जाता है जब भी साओधी के लोगों का मन करता है वो अपनी कार उठाते हैं और बहरेन चले आते हैं इसलिए बहरेन को साओधी का लास विगस भी कहा जाता है इस पुलका निर्मान सेल 1987 में करा गया था काल जाता है कि सभी खाड़ी देशों में आपको सबसे शांदार नाइट लाइफ बहरेन में ही देखने को मिलेगे आप अपने दोस्तों और परिवारवालों के साथ यहां जाकर मौज मस्ती कर सकते हैं यूँकि बहरेन में दुनिया के कई देशों के लोग रोजगार की तलाश में आते हैं इसलिए आपको अरब के अलावा कई अन्ने संस्कृतियों की जलक भी यहां देखने को मिल जाएगे दुकिस्तानी अलाके में स्थेथ होने के कारण बहरेन में साल भर बारिश नों के बराबर ही होते हैं बहरेन के पास करीब 111 किलोमेटर की कोस्टल लाइन मौजोद है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि सिर्फ 5 प्रतिशत समुदरी तर्ट पे ही आप लोगों को जाने की छूट है बाके के समुदर तर्ट यहां के शाही परिवार के नाम रिजव हैं या फिर देश के अमीर लोगों ने उन्हें खरीद कर प्राइवेट प्रॉपर्टी बना दिया है बहरेन की नाशनल डिश चिकेन माच बूस है जिसे मीट, फिश और चावल के साथ तयार किया जाता है अग जिस भी देश या शेहर में घूमने के लिए जाते हैं साथी मौहमर नाम की एक स्वीट डिश भी यहां काफी लोग प्रिया है जिसे ब्राउन राइस और चीनी से तयार किया जाता है इसके अलावा हलवा खाना भी बहरेन के लोगों को काफी पसंद है बहरेन में साल भर कई प्रकार के इविंस और फेस्टिवल्स का आयोजन धूमधाम से किया जाता है वोल्ड डाइविंग डिपर मरासी डाइविंग फेस्टिवल यहां आयोजित होता है बहरेन जैस फेस्टिवल एक म्यूजिक फेस्टिवल होता है जिसे देखने हजारों की संख्या में लोग आते हैं बैरेन नाशनल डे, शॉपिंग फेस्टिवल्स के अलावा मोहर्रम और इद जैसे तयोहार भी यहां धूमधाम से सेलिब्रेट किये जाते हैं अब लोग शायद काफी देर से इंतजार कर रहे होंगे कि बैरेन में घूमने लाएक कौन-कौन सी जगा है चुलिए अब आपकी बिचैनी को शांत करते हुए बैरेन के लोग प्रिये टूरिस्ट डेस्टिनेशन्स के बारे में आपको बताते हैं अल्दर आइलेंज, जरादा आइलेंज, हवर आइलेंज और अमवज आइलेंज में आप खुबसूरत समुदरी तेटों की सेर कर सकते हैं यहाँ पर कई प्रकार के वाटर स्पोर्स भी आप ट्राई कर सकते हैं अगर आप पार्टनर के साथ बेरेंज गुमने जा रहे हैं तो इन खुबसूरत बीचेज और आइलेंज की सेर जरूर करें बेरेंज में स्थेर डाइब बेरेंज दुनिया का सबसे बड़ा अंडर वाटर थीम पाक है जो एक लाक वर्ग मीटर में फैला हुआ है और इसमें 70 मीटर पूरी तरह से डूबा हुआ बोईंग 747 जंबो जेट एर प्लेन है बेरेंज के इतिहास सिंस्कृति और कल्चर के बारे में करीब से जाना चाहते हैं तो बेरेंज नाशनल म्यूजियम आप विजिट कर सकते हैं बेटल कुरान में आपको कई प्राचीन कुरानों का संग रह देखने को मिलेगा अलफटै ग्राइन मॉस्क इस देश की सबसे बड़ी मस्जिद तो है शाथे इसकी गिंती दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिदों में की जाते हैं इसका निर्मान 1987 में शेक आहमद बिन मुहमद बिन खलीफा ने कराया था बेरिन फोर्ट का निर्मान पुर्तगालियों ने सूलवी शताबदी में कराया था और इसे यूनिस को द्वारा विश्व एतिहासिक धरोहर का दर्जा भी प्राप्त है रिफा फोर्ट, कलत अरद, बाबल बेरेन, अलरीन वाइल लाइफ पार्क एंड रिजॉब, दि आवेन यूज और करीब 4000 साल पुराने दिल्मन एरा ब्यूरियल माउंज जैसी जगा भी आप घूमने के लिए जा सकते हैं इन सबके अलावा बेरेन में एक पेड़ भी काफी प्रसेद टूरिस्पोट बन गया है रिफिस्तान में लगा सिंगल मिस्कॉइट नाम का ये पेड़ लगभग 400 साल पुराना है आसपास कोई पानी का स्रोध भी मौजूद नहीं है इसके बावजूद ये पेड़ आज तक नहीं सुखा है तो दोस्तों ये था अनोखा अरब का देश बैरेन उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारा ये एपिसोड पसंद आया होगा हमें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएं कि आज के वीडियो में आपको बैरेन की कौन सी बात सबसे ज्यादा अच्छे लगे का आपको भी गए हो बैरेन और अगर गए हो तो आपका एक्सपिरियंस कैसा रहा ये भी हमारे साथ शेयर जरूर कीजेगा सथ इस वीडियो को अपने दोस्तों और रिष्टेदारों के साथ शेयर करना मत बोलियेगा हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दें वीडियो को आन तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया अब से फिर मुलाखात होगी एक और नई वीडियो के साथ